आज के वीडियो में हम एक बहुत ही कॉमन स्किन कंडीशन के बारे में बात करने वाले हैं, keratosis pilaris. अब ये एक ऐसा बहुत ही कॉमन स्किन कंडीशन है, यहाँ तक कि बॉलीवुड के सेलिब्रिटीज को भी हुआ है। Yami Gautam को स्पेशली हुआ है क्योंकि उन्होंने एक न्यूज़पेपर इंटरव्यू में कहा है कि वो keratosis pilaris की पेशेंट है। keratosis pilaris का बहुत ही सिंपल ट्रीटमेंट है जो मैं आपको आज की वीडियो में बताऊंगी। उसके साथ साथ कुछ ऐसे फैंटास्टिक घरेलू नुस्खे भी बताऊंगी जिससे आप keratosis pilaris को कंप्लीटली खत्म कर सकते हो। केराटो keratosis pilaris एक ऐसा बहुत ही कॉमन स्किन कंडीशन है जो मैं आपको अभी फोटो दिखाऊंगी तो आपको भी लगेगा कि यस, आपको भी ये स्किन कंडीशन है। तो चलिए फर्स्ट मैं आपको सब फोटोज दिखाती हूँ तो आपको एक आइडिया आ जाएगा कि मैं keratosis pilaris ये कैसा एक स्किन कंडीशन है, किसके बारे में मैं बात कर रही हूँ। तो चलिए फोटो देखते हैं। ये देखिए, कई बार आपको इस तरह का थाइस पे ऐसे होता है, स्पेशली लेडीज में जब वो वैक्सिंग करते हैं तो इस तरह का होता है। ये देखिए, मैं थोड़ा सा जूम करती हूँ तो आपको दिखाई देगा, इस तरह के आपके स्किन पर मार्किंग्स आ जाते हैं। जनरली वैक्सिंग करने के बाद या लड़कों में शेविंग करने के बाद ऐसा होता है, स्पेशली विंटर सीजन में ऐसा होता है। नेक्स्ट फोटो देखते हैं। ये देखिए, बहुत सारे लोगों को इस तरह से घुटनों पे इस तरह से bumps आ जाते हैं, इस तरह का ड्राइनेस हो जाता है, बहुत सारे ऐसे bumps आ जाते हैं। स्पेशली अगर डार्क स्किन होती है तो इस तरह का बहुत ही अगली दिखता है। ये देखिए, ये नेक्स्ट पेशेंट में किस तरह से ऐसे घुटनों पे ऐसे bumps निकले हुए हैं, ये आप देख सकते हो। बहुत ही कॉमन कंडीशन है, वेरी वेरी कॉमन। ये देखिए, हाथ पर इस तरह के, जैसे ऐसे लगता है जैसे कि रोंगटे खड़े हो गए हैं, लेकिन ये परमानेंट रहता है। और ऐसे दिखने में you know without sleeves वाले अगर आप टॉप्स पहनते हो तो बहुत ही अगली दिखता है। ये देखिए, कुछ लोगों को इस तरह से फेस पर भी होता है, स्पेशली Yami Gautam को इस तरह से फेस पे keratosis pilaris हो गया है। फेस पर इस तरह के छोटे छोटे bumps आ जाते हैं, पिंपल्स नहीं होते लेकिन इस तरह के छोटे छोटे bumps हो जाते हैं फेस पर, और जो बहुत ही अगली दिखते हैं, डिस्कलरेशन भी हो जाता है, हाइपर पिगमेंटेशन भी हो जाता है उस पर। ये देखिए, ये एक और पेशेंट है, ये आप देख सकते हो कैसे उसको फेस पर इस तरह के bumps आ गए हैं। ये देखिए, कुछ पेशेंट्स को पीठ पर भी हो जाते हैं ऐसे, स्पेशली लड़कों में जो बहुत ज़्यादा जिम जाते हैं तो उनमें इस तरह के कंडीशन इस तरह का देखा जाता है। ये देखिए, आप देख सकते हो कैसे bumps हो गए हैं, और जब आप ट्रीटमेंट करते हो तो इस तरह से कम्प्लीटली क्लियर हो जाता है, जो मैं आपको आगे के वीडियो में बताने वाली हूँ। ये देखिए, लेडीज़ में भी जब स्पेशली लंबे बाल होते हैं लेडीज़ को, तो गर्मी की वजह से स्किन में कभी उनको कोई रिएक्शन हो गया होगा, तो इस तरह से लेडीज़ को वेरी कॉमन इन इंडिया।
ये बहुत सारे यंगस्टर्स में मैंने देखा है, बहुत सारे पेशेंट्स आते हैं इस तरह के, उनको एल्बोज में उनको एल्बोज में इस तरह का बम्प्स आ गए हैं और जो बहुत ही गंदे दिखते हैं, पूरा बॉडी एकदम प्रॉपर है लेकिन एल्बोज एकदम काले काले हो गए हैं और बहुत सारे बम्प्स हो गए हैं। सेम इसी तरह से ये देखिए, ये घुटनों पे ऐसे होता है। तो ये थे कुछ पिक्चर्स पेशेंट्स के जिनको keratosis pilaris है। अब ये keratosis pilaris क्या है? क्या ऐसा कोई खतरनाक भयानक स्किन का कंडीशन है? क्या ये कैंसर वैंसर तो नहीं? देखिए, keratosis pilaris एक बहुत ही हार्मलेस कंडीशन है, कंप्लीटली इनोसेंट कंडीशन है। जनरली ये यंगस्टर्स में देखा जाता है जिनकी एज 30 साल से कम की हो। 30 साल के बाद जैसे जैसे उनकी एज बढ़ती जाती है ये कंप्लीटली अपने आप ही ठीक हो जाता है। लेकिन अगर आपको बहुत ही ज़्यादा आप सेल्फ कॉन्शियस हो, इस तरह के काले काले डॉट्स हो गए हैं या फिर बहुत सारे ऐसे bumps आ गए हैं फेस पर, और जिनको you know sleeveless पहनने की आदत होती है तो हैंड्स पे बहुत ही ख़राब दिखता है। डार्क स्किन, फेयर स्किन दोनों के लिए ये बहुत ही हेडेक है इस तरह का स्किन कंडीशन। You know बाकी पिंपल्स वगैरह नहीं है लेकिन इस तरह के bumps है, इस तरह के छोटे छोटे डॉट्स है, तो इसको कैसे हम ठीक कर सकते हैं? सबसे पहले तो ये आपको जानना जरूरी है कि keratosis pilaris आपको क्यों हुआ है। अभी ये keratosis pilaris का रिसर्च से ये पता चला है कि जिन लोगों में विटामिन ए की डेफिशिएंसी होती है तो उनको स्किन बहुत ज्यादा ड्राई हो जाती है, एक्सेसिव स्किन ड्राइनेस हो जाती है। एंड जब सीजन चेंज होता है, एटमॉस्फेयर में ह्यूमिडिटी कम हो जाती है, ठंडी का मौसम स्टार्ट हो जाता है, क्लाइमेट एकदम ड्राई जैसा हो जाता है, तो बहुत ही ज्यादा बढ़ जाता है ये। तो इनहेरेंटली आपको विटामिन ए की डेफिशिएंसी जो होती है, अगर आपने बचपन में गाजर, बीट ये सब जूस वगैरह नहीं पिए होंगे तो चांसेस है कि आपको आगे चल के ये कंडीशन हो सकता है। अब इसका इलाज क्या कर सकते हैं, इसका इलाज क्या है? देखिए, इसका इलाज घरेलू भी है और एलोपैथी में भी इसका इलाज है। कुछ एलोपैथिक क्रीम्स मैं आपको बताऊंगी जिसके यूज करने से ये कंप्लीटली आपका ठीक हो जाता है। किसी भी तरह के एलोपैथिक मेडिसिन, किसी भी तरह के क्रीम्स, इवन घरेलू नुस्खे अगर आप ट्राई करते हो, प्लीज अपने डॉक्टर की सलाह ले लीजिए। अगर आपको कोई मेडिसिन का रिएक्शन होता है, अगर आपकी स्किन बहुत ज्यादा सेंसिटिव है, तो प्लीज एक बार सलाह लेकर फिर आप वो क्रीम्स और मेडिसिन ट्राई कीजिए। keratosis pilaris को ठीक करने के लिए दो ऑब्जेक्टिव्स है। सबसे पहले तो स्किन का ड्राइनेस हमको ठीक करना है, मतलब स्किन को अच्छी तरह से मॉइस्चराइज करना है, एंड सेकेंडली स्किन को एक्सफोलिएट करना है। तो ये दो टारगेट्स हमारे मीट होने चाहिए अगर आपको keratosis pilaris को कंप्लीटली ठीक करना है तो। मॉइस्चराइजिंग के लिए डेफिनेटली येस आपको मॉइस्चराइजर्स यूज करने चाहिए, थोड़े से हैवी ड्यूटी मॉइस्चराइजर्स यूज करने चाहिए, स्पेशली जो ड्राई स्किन के लिए जो होते हैं वो मॉइस्चराइजर यूज करने हैं। मॉइस्चराइजर आपको दिन में दो से तीन बार यूज करने हैं। फेस पर जो आप फेस वॉश यूज करते हो तो वो क्रीमी फेस वॉश होना चाहिए, जेल बेस्ड फेस वॉश नहीं होना चाहिए। एक्सफोलिएशन, अब एक्सफोलिएशन के लिए हमको क्या करना है? एक्सफोलिएशन के लिए आप केमिकल पील्स करा सकते हो, आप लैक्टिक एसिड पील या फिर सैलिसाइलिक एसिड पील करा सकते हो, लेकिन प्लीज़ ये आप एक प्रॉपर डर्मेटोलॉजिस्ट के पास कराइए क्योंकि आपकी स्किन काफ़ी ड्राई है, तो इसलिए बहुत ज़्यादा चांसेस है कि इस तरह का केमिकल पील्स आप कराते हो, इस तरह का केमिकल एक्सफोलिएशन आप आपकी स्किन पर कराते हो, बहुत हाई चांसेस है कि आपकी स्किन परमानेंटली रेडनेस हो जाएगी या परमानेंट आपकी स्किन पर हाइपर पिगमेंटेशन हो जाएगा। इसलिए keratosis pilaris के लिए कुछ डॉक्टर्स रिकमेंड करते हैं पील्स करने के लिए, लेकिन मैं आपको रिकमेंड नहीं करूंगी कि keratosis pilaris के लिए कोई पील आपको करना है। इंस्टेड ऑफ that exfoliation के लिए आप नॉर्मल जो वॉलनट स्क्रब अवेलेबल है मार्केट में, अलग अलग ब्रांड से वॉलनट स्क्रब अवेलेबल होता है, तो वो आप हफ्ते में दो से तीन बार you know gently अपने स्किन पर यूज कर सकते हो। ये वॉलनट स्क्रब आप हफ्ते में दो से तीन बार अगर अपने फेस पर जेंटली यूज करते हो, अच्छी तरह से जेंटली एक्सफोलिएट करते हो और उसके बाद हैवी ड्यूटी कुछ मॉइस्चराइजर लगाते हो, तो इससे भी आपका प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगा। इसलिए आपको कोई केमिकल पील्स या ऐसा कोई कॉस्मेटिक प्रोसीजर कराने की कोई ज़रूरत नहीं है। अब बात करते हैं कि क्या ऐसे कोई स्पेसिफिक क्रीम्स है जो हम यूज कर सकते हैं हमारे फेस पर या फिर हमको कहीं पर भी हुआ है keratosis pilaris, थाइस पे, लेग्स पे, नीज पे, एल्बोज पे हुआ है, तो हम ऐसा कोई स्पेसिफिक क्रीम यूज कर सकते हैं। यस, मार्केट में रेटिनॉल बेस्ड क्रीम अवेलेबल है। अभी रेटिनॉल भी एक पार्ट ऑफ विटामिन ए है, it's a type of a vitamin A. तो vitamin A based retinol based creams market में इजीली अवेलेबल है। उसमें से एक क्रीम जो आता है जिसका नाम है रेटिनो ए, तो इस पर ऑलरेडी चैनल पे वीडियो मैंने बनाया है, उसका मेड केवाईसी किया है। वो रेटिनो ए क्रीम कैसे यूज करना है, साइड इफेक्ट्स क्या है, कितनी बार यूज करना है, सारे डिटेल्स वो वीडियो में मेंशन किए हैं। वो रेटिनो ए क्रीम का जो लिंक है वो मैं डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगी, तो वो वीडियो आप देख लीजिए। तो ये आप रेटिनो ए क्रीम यूज कर सकते हो। स्टार्टिंग में 0.025 जो मिनिमम उसका कॉन्सेंट्रेशन है उससे आप स्टार्ट कीजिए। जो भी अफेक्टेड एरिया है उसको पहले क्लीन कीजिए, ज्यादा हार्श सोप मत यूज कीजिए, लेकिन जस्ट उसको पानी से भी अगर आपने क्लीन कर दिया तो भी चलेगा। उसके ऊपर फिर हल्के हाथों से मसाज करके जो रेटिनॉल बेस्ड क्रीम है उसको लगाइए। अब ये जो रेटिनॉल बेस्ड क्रीम जो आप यूज करोगे keratosis pilaris के लिए, उसको दिन में सिर्फ एक ही बार यूज करना है, दिन में नहीं, आपको रात को यूज करना है। रात को सोने से पहले आपको ये रेटिनॉल बेस्ड क्रीम को यूज करना है, लगाना है, हल्के हाथों से मसाज करना है। थोड़ा सा क्रीमी बेस्ड है ऑब्वियसली, क्योंकि आपकी स्किन बहुत ड्राई है, इसलिए आपको क्रीम बेस्ड रेटिनॉल क्रीम ही यूज करना है, कोई भी जेल्स और लोशंस यूज मत कीजिए। तो ये क्रीम आपने लगा लिया तो उसको रात भर ऐसे ही छोड़ना है। नेक्स्ट मॉर्निंग आप नहाते समय उसको वॉश कर सकते हो। बस इसको सिर्फ रात को ही लगाना है। आप स्टार्टिंग में हफ्ते में दो से तीन बार रेटिनॉल बेस्ड क्रीम यूज कीजिए, क्योंकि बहुत सारे लोगों को ये कॉमन कंप्लेंट है कि अगर वो रेटिनॉल बेस्ड क्रीम यूज करते हैं keratosis pilaris के लिए, तो अगर वो रेगुलर यूज करते हैं तो उसकी वजह से स्किन थोड़ी सी रेड हो जाती है, स्किन में पीलिंग आने लगता है। तो इसलिए हफ्ते में दो तीन बार आप रेटिनॉल बेस्ड क्रीम यूज कीजिए। एक बार आपकी स्किन एडजस्ट हो जाती है तो उसको आप डेली रात को यूज कर सकते हो, लेकिन इसको दिन में सिर्फ एक ही बार यानी सिर्फ रात को ही यूज करना है, इससे ज्यादा फ्रीक्वेंसी में यूज मत कीजिए। ये काफी हैवी ड्यूटी और डेंजरस क्रीम है। ओके, तो ये आपने यूज किया तो कितने दिन में आपको फायदा होता है? सिक्स टू एट वीक्स में जब आप ये इस तरह की ट्रीटमेंट स्टार्ट करते हो तो छः से आठ हफ्तों में आपकी स्किन में कंप्लीट इम्प्रूवमेंट हो जाता है। अब इसके अलावा क्या हमको कोई मेडिसिन लेनी है? यस, वेरी गुड पॉइंट। ये स्टार्ट ही इसलिए हुआ है, keratosis pilaris आपको हुआ ही है इसलिए क्योंकि आपके बॉडी में विटामिन ए की कमी है। तो अब विटामिन ए के क्या हमको सप्लीमेंट्स लेने चाहिए? यस, विटामिन ए के सप्लीमेंट्स मार्केट में इजीली अवेलेबल है। आपके फैमिली डॉक्टर से पूछकर आप विटामिन ए का कोई अच्छा वाला सप्लीमेंट ले लीजिए। लेकिन किस तरह से लेना है? देखिए, विटामिन ए का जो सप्लीमेंट है ये थोड़ा सा डेंजरस है, क्योंकि अगर आपने बहुत ज्यादा ले लिया, अगर आपने आपके बॉडी में विटामिन ए ओवरडोज हो गया तो उसकी वजह से आगे चल के कैंसर वगैरह की बीमारी भी हो सकती है, तो इसलिए थोड़ा सा ध्यान से लेना। विटामिन ए का जो सप्लीमेंट है जो स्टैंडर्ड मार्केट में अवेलेबल है, ऐसे पर्ल फॉर्म में अवेलेबल है, जैसे वो seven C Scott liver oil कैसा होता है, इस तरह का अवेलेबल है। तो ये आपको हफ्ते में सिर्फ एक ही बार लेना है। यस, आपको ये डेली यूज नहीं करना है, आपको सिर्फ हफ्ते में एक ही बार लेना है। तो ये आप मॉर्निंग में दूध के साथ या नाश्ते के बाद आप इसको ले सकते हो। Best time to take vitamin A is in the morning, क्योंकि ये फैट सॉल्यूबल विटामिन है, इसलिए आपको खाना खाने के बाद लेना है, यानी कि नाश्ता के बाद आपको ये विटामिन ए का सप्लीमेंट लेना है। हफ्ते में एक बार आप इसको ले सकते हो। तो कितने दिन के लिए लेना है आपको? छह महीने के लिए ये विटामिन ए का सप्लीमेंट लेना है हफ्ते में एक बार। तो इस तरह का आप ट्रीटमेंट कीजिए। अब इसके एडिशन में क्या हमको और कोई घरेलू इलाज करने चाहिए? यस, आपको हफ्ते में एक बार अपने फेस पर स्टीम करना चाहिए। जब आप फेस पर स्टीम करते हो, पांच से सात मिनट के लिए फेस पे स्टीम कीजिए। स्टीम करने के बाद वॉलनट स्क्रब से फेस को हल्के हाथों से एक्सफोलिएट कीजिए। एक्सफोलिएशन करने के बाद कोई अच्छा वाला creamy heavy duty thick moisturiser अपने फेस पर लगाइए। अपने फेस पर हल्के हाथों से मसाज कीजिए ताकि जो भी मॉइस्चराइजर है वो आपके स्किन के पोर्स में अच्छी तरह से एब्जॉर्ब हो जाए। ये करने के बाद आप सो जाइए। तो ये आपका नाइट प्रोसेस होना चाहिए। रात को आपको स्टीम करना चाहिए और जो मैंने आपको प्रोसीजर बताया ये आपको करना है। हफ्ते में सिर्फ आपको एक ही बार करना है, आपको इससे ज्यादा करने की जरूरत नहीं है। क्या हमको कुछ और डाइट प्रिकॉशन करनी चाहिए? यस, आपको पानी ज्यादा लेना चाहिए, क्योंकि अगर आप डिहाइड्रेटेड हो तो आपकी स्किन भी बहुत ही ज्यादा खिंची खिंची और बहुत ही ज्यादा सूखी सूखी लगती है, तो इसलिए हाइड्रेशन करना बहुत ज्यादा नेसेसरी है।
आपको दिन में चार लीटर तक पानी आप ले सकते हो। इसके अलावा घरेलू उपचार तो जैसे मैंने स्टार्टिंग में कहा, यस घरेलू उपचार आप कर सकते हो। आपको इक्वल क्वांटिटी में गाजर लेना है, इक्वल क्वांटिटी में कच्चा बीट लेना है और एक मुट्ठी धनिए के पत्ते। ये तीन चीज़ों को अच्छी तरह से मिक्सी में मिक्स करना है, इसका जूस निकालना है। जूस में अगर आधा आधा जूस मतलब आधा रस आधा पानी, इस तरह से डाइल्यूट करके इसको आपको पीना है। क्या हमको रोज लेना है? नहीं। आपको ये वाला जूस जो मैंने आपको बताया ये आपको हफ्ते में तीन बार ही सिर्फ लेना है। सुबह में आप खाली पेट ले सकते हो, नाश्ता के बाद भी ले सकते हो, कंप्लीटली फाइन, लेकिन हफ्ते में तीन ही बार लेना है। हफ्ते में तीन बार लेने के लिए मैं क्यों बोल रही हूँ, वो इसलिए क्योंकि कई बार बीट जो होता है ये डाइजेस्ट होने में थोड़ा सा प्रॉब्लमेटिक हो सकता है और आपको स्टमक इरिटेशन हो सकता है, तो इसलिए थोड़ा सा ध्यान रखना है। ऑफकोर्स जब आप जूस बनाते हो तो मैं ये अज्यूम करती हूँ कि आप साफ सफाई का अच्छी तरह से ध्यान रखोगे, अच्छी तरह से उसको साफ करके आप वो जूस बनाओगे। जब आप ये जूस बनाते हो तो उसको प्लीज़ आप फ्रिज में स्टोर करके मत रखिए, उसको फ्रेश बनाकर फ्रेश पीजिए। एक बात का ध्यान रखिए, अगेन मैं कहती हूँ उसको डाइल्यूट करके आपको पीना है, हफ्ते में तीन बार आपको करना है। इससे आपका keratosis pilaris भी ठीक हो जाएगा और अगर आपको इस तरह का चश्मा है, कम उम्र में चश्मा आ गया है, आंखों की कोई प्रॉब्लम है, तो वो भी आपकी कंप्लीटली ठीक हो जाएगी। ओके, तो ये आपको फॉलो करना है। तो keratosis pilaris के बारे में आई होप आपको डिटेल में जानकारी मिल गई होगी। अगर आपको और कोई जानकारी चाहिए और कोई क्वेरीज है keratosis pilaris के बारे में, स्किन के बारे में, तो आपको एक आसान तरीका है, आपको मुझे डायरेक्टली आपके क्वेश्चंस ईमेल करने हैं। मेरी ईमेल आईडी जो है वो मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में पोस्ट कर दी है, तो वो ईमेल आईडी पर आप आपके क्वेश्चंस मुझे पूछ लीजिए। तो चलिए आज के वीडियो में सिर्फ इतना ही, अगले वीडियो में आपसे फिर मुलाकात होगी। तब तक के लिए stay fit, stay healthy and don't forget to stay awesome. Bye.